नमश्कार फाइटर समाचार में आपका स्वागत है इस वक्त की जो बड़ी ख़बर आ रही है वो है ग्रह मंतराले द्वारा लॉगडाउन पर जारी कीगी गाइडलाइन की केंदर सरकार ने लॉगडाउन के दूसरे पार्ट को लेकर गाइडलाइन जारी कर दी है इसके तहट सारवजनिक जगों पर मास्क जरूरी होगा सरकार ने किसानों को कुछ रियायतें भी दी है साथ ही कुछ उद्योगों को भी छूट दी गई है S.E.Z. में काम शुरू हो सकता है E.Commerce Courier सेवाओं को राहत दी गई है जरूरी चीजों को बनाने वाले कार खाने भी खुल सकेंगे सरकार ने कहा कि आफशक समाओनों दवाओं का उत्पादन जारी रहेगा कुछ शर्तों के साथ ट्रकों को आने जाने की इजाज़त दी गई है लॉगड़ॉन में फसे लोगों के लिए होटे लॉज खुले रहेंगी बिजली मकैनिक, पलंबर, मोटर मकैनिक, कारपेंटर को इजाज़त दी गई है पचास फिस्दी करमचारियों के साथ IT कमपनियों को काम की मनजूरी दी गई है चरूरी सेवाओं के तहट मेडिकल सेवाओं को लॉगड़ॉन में छूट मिली है अस्पताल क्लीनिक के साथ दवाई की दुकाने खुली रहेंगी खेती से जुड़े कामों को भी छूट दी गई है, खेती हर मजदूर काम कर सकेंगे खेती के ओजार बनाने वाली दुकाने भी खुली रहेंगी, बैंकों के साथ ही बीमा कमपनियां भी काम कर सकती है सरकारने आफशिक सेवाओं के लिए आने जाने की इजाज़त दी है, बैंक शाखाएं, ATM, पोस्टल सेवा, पोस्ट आफिस खुले रहेंगे IRDAI और बीमा कमपनियों को इजाज़त दी गई है, APMC के संचालित सभी मंडिया खुली रहेंगी, मनरेगा के तहत काम को इजाज़त दी गई, इसके साथ ही मशली पारन से जुड़ी गतिवीदियो को इजाज़त दी गई, दूद की बिकरी, कलेक्शन, वितरन के काम को इज Electronical, Media, DTH, Cable, Internet से वाइज जाड़ी रहेंगी, ग्रामी इलाकों में और जोगी का गतिवीदियो को इजाज़त दी गई है, SEZ में और जोगी कुतपादन को मंजूरी दी गई है, सभी तरह की परिवहन सेवा पर रोक जाड़ी रहेंगी, हलाकि ट्रेनों में सुरक्षा से ज ताजा तरीन खबरों के लिए Fighter News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि नई News अपडेट होते ही आपके फोन की घंटी बच जाए